मुझे ये वीडियो बनाते समय इस चीज़ की बहुत ज़्यादा खुशी है कि मैंने ये मूवी, ये वेब सीरीज़ देखी और जिससे मुझे मेरे स्कूल टाइम की क्रश की याद आ गई। अब ये मत पूछना उसका नाम क्या है क्योंकि उसकी फ़िलहाल शादी हो चुकी है। हाँ, मेरा उसके साथ कोई रिलेशन नहीं था, मतलब स्कूल टाइम से कोई रिलेशन नहीं था, बस वो क्रश थी, दूर से देख कर ही कितना अच्छा लगता था। मतलब तुम समझ जाओ यार क्या फीलिंग होती है जब कोई क्रश आपके सामने होती है, मतलब कोई क्रश क्या, जब आपकी क्रश आपके सामने होती है तो उस वक्त क्या फीलिंग होती है। तो वो उस टाइम की जब इस वेब सीरीज ने याद दिला दी तो मुझे बहुत अच्छा लगा। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ इमैच्योर या I am mature web series के बारे में जो दो हज़ार उन्नीस के अंदर आई थी। एम एक्स प्लेयर पर ये अवेलेबल है। टोटल इसके अंदर पांच एपिसोड है और हर एपिसोड तेईस से पच्चीस मिनट का है। और डेफिनेटली ये एक ऐसी वेब सीरीज है जो आपके स्कूल टाइम की आपको याद दिलाने वाली है और इसका हर एक एपिसोड मैं कहूँगा कमाल का है। पांच ही एपिसोड है और हर एपिसोड बहुत कमाल का है। इसे डायरेक्ट किया है प्रेम मिस्त्री ने और ये आपको एम एक्स प्लेयर पर मिल जाएगी, आप जाकर वहां पे देख सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अरे एक मिनट, अभी नहीं देखना है, ये वीडियो पूरी कंप्लीट होने के बाद देखना। और उसके लिए अंडी बंडी शंडी जिसने ये वीडियो पूरी नहीं देखी अब देख लेना अपनी, मैंने तो जो बोलना था वो बोल दिया कि रिव्यू पूरा कंप्लीट होने से पहले रिव्यू छोड़ के नहीं जाना है। तो इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तीन दोस्त हैं, Dhruv, Kabir और सुसु। सुसु का मुझे नाम नहीं पता, मैं भूल गया हूँ, बट ये सुसु ये ऐसा ही नाम, अच्छा नाम है। Dhruv शर्मा अपनी क्लास का, मतलब ये तीनों ही दोस्त निकम्मे हैं। आ, मतलब दोस्ती अच्छी है इनमें, पढ़ाई में बहुत बैकवर्ड, बहुत पीछे, बहुत ज़्यादा होते हैं ना यार अपनी क्लास में, हर एक के क्लास में। जैसे मैं था पीछे बैक बेंचर जो होते थे, बैक बेंचर पीछे बैठने वाले, जिनको कोई मतलब नहीं होता पढ़ाई से, वो क्लास में सिर्फ और सिर्फ दोस्ती के लिए आते हैं, अपने दोस्तों के लिए आते हैं, बकवास करने के लिए आते हैं, वही उनमें से ये तीनों वही हैं। तो Dhruv को अपनी क्लास की सबसे टॉपर और सबसे खूबसूरत लड़की Chhavi उसे पसंद है। यार ऐसा ही मेरे साथ था, मुझे भी मेरी क्लास की टॉपर तो नहीं थी यार, बट कमाल की थी यार वो। तो Dhruv के साथ उसकी फ्रेंडशिप आगे बढ़ाने के लिए इसके दोनों दोस्त Kabir और सुसु इसकी मदद करते हैं। और सुसु, यहाँ पर एक चीज़ मैं यहाँ बताना चाहूँगा, सुसु एक ऐसा ऐसा लड़का है जो जिसे कलर ब्लाइंडनेस, वो कलर ब्लाइंडनेस है, मतलब कि उसे कलर ब्लाइंड कहें तो उसे कोई कलर पता नहीं चलता, ग्रीन है तो उसे नहीं पता वो ग्रीन है, और ये बात उसे खुद नहीं पता कि वो कलर ब्लाइंड है। और इस पूरी वेब सीरीज की यही कहानी है कि Dhruv के साथ Chhavi की फ्रेंडशिप को आगे बढ़ाना, उनको आपस में मिलाना। अब ये दोनों मिल तो जाते हैं लेकिन आगे उनके साथ क्या होता है, उनकी फ्रेंडशिप किस मोड़ तक जाती है, तो ये सब चीज़ें देखने के लिए आपको ये सीरीज़ देखनी होगी। मैं किसी का कोई इंटरेस्ट खराब नहीं करना चाहता। वैसे बहुत सिंपल है, बेसिक जो इसका मेन मोटिव मुझे लगा, मैंने जब ये सीरीज देखी तो वही था कि आपको स्कूल टाइम में एक बार वापस फिर से लेके जाया जाए। तो ये सब यार कमाल की थी। और एक जो चीज़ होती है ना कि आपको आपकी क्रश के बारे में, जब आपको क्रश है किसी लड़की के ऊपर तो आप उसके बारे में सोच रहे हो, और होता है ना आपके टाइम में आपको लगता है कि यार इसका तो कहीं और बॉयफ्रेंड है, तो आपका दिल टूट जाता है। मतलब वहम आप अपने मन ही मन बना लेते हो इसका तो कहीं और बॉयफ्रेंड है। ऐसा मैंने भी किया और इस चक्कर में मैंने बहुत ज़्यादा सैड सॉन्ग सुने थे। मतलब इलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चे थे यहाँ पे ये जो दिखाए गए, मतलब उस वक्त वो सब चीजें कर रहे थे हम। और ना मैं एक चीज सोच रहा था यार, कितने वो खुशनसीब होते हैं जिनको अपनी क्रश, जिसके ऊपर वो क्रश होता है वो उनको मिल जाती है और वो स्कूल टाइम से ही डबल होके चल रहे होते हैं। और एक हम जैसे, यानी मुझ जैसे और भी होंगे, अकेला मैं नहीं हूँ इस पूरी दुनिया में, एक ही इकलौता प्राणी तो मैं नहीं हूँ, मेरे जैसे और भी प्राणी होंगे जिनको जिनको क्रश होता है, लेकिन वो कभी अपनी जुबान से कभी बता नहीं पाते और मन ही मन वो बस ये सोचते हैं कि सामने से आके वो लड़की इनसे बात कर ले। कॉन्फिडेंस तो देखो यार इनका। और इसी सोच सोच के साथ पूरा स्कूल निकल गया, बात नहीं हुई। और इसी सोच के साथ पूरा कॉलेज निकल गया यार, तब भी बात नहीं हुई। देखो यार, स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों, ये बात लिख लेना, इस सोच के इस सोच में बिल्कुल भी मत रहना कि तुम सोच रहे हो, तुम सिर्फ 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 उसे देख रहे हो और तुम उसे ये चाहते हो कि वो तुमसे आके खुद पे बात कर ले। ऐसा कभी नहीं होने वाला भाई, उसे कोई और लेके जाएगा। इस सीरीज का मुझे एक कैरेक्टर जो है वो काफी ज्यादा पसंद आया, उसका नाम था सुसु। ऐसा नहीं है कि बाकी सबने कुछ अच्छा काम नहीं किया, बहुत अच्छा काम किया, बट एक होता है ना कि आपको कौन सा सबसे ज्यादा प्यारा लगता है, कौन सा सबसे ज्यादा पसंद आता है। देखो प्यारा का मतलब यहाँ पर है कि मुझे परफॉर्मेंस पसंद आई, मतलब इसको ऐसे लेना, समझ रहे हो ना। ये सीरीज कॉमेडी से भरपूर है और इसका मेन मोटिव मैं आपको बता ही चुका हूँ कि आपको आपके स्कूल टाइम की याद दिला देना, और ये बेशक उस चीज में खरी उतरती है यार। आपको आपके स्कूल टाइम की याद तो आती ही आती है, मतलब आपको क्रश की भी याद आ जाती है। इस सीरीज की कहानी बहुत अच्छी है, परफॉर्मेंस कमाल की है, कॉमेडी से भरपूर है, आपको स्कूल टाइम की याद दिला देती है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होती है और एक दर्द भी आपके दिल में छोड़ जाती है। दर्द ये है कि आपके स्कूल टाइम की जो क्रश थी वो आपके साथ अभी नहीं है और ना वो तब भी थी। तो मेरी तरफ से इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा nine out of ten star. मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। नाइन इसलिए क्योंकि यार हमारा कभी नहीं हुआ यार क्रश के साथ, इसलिए मैं एक स्टार तो उसका काटूंगा काटूंगा। खैर जिसने भी ये सीरीज देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों का इस सीरीज में सबसे ज़्यादा पसंद क्या है, आपका कौन सा करैक्टर सबसे ज़्यादा इसमें पसंदीदा है और आपकी कौन सी क्रश। बेशक लिख सकते हो यार कमेंट बॉक्स में। अब तो यार वो टाइम जा चुका है ना, अब कौन सा कुछ होने वाला है, होगा क्या। क्या जिन्होंने नहीं देखी है तो यार अगर आप चाहते हो कि आपको एक स्कूल टाइम की वो चीज़ें, तो यार हम अपने लाइफ में वापस नहीं जा सकते, हमारे सामने कुछ एक ऐसे पल सामने आ जाए कि हाँ यार ये मैंने वो पल जिए थे अपने स्कूल में, और डेफिनेटली इस सीरीज में वो हरकतें आपको देखने को मिलेंगी जो आपने कभी ना कभी अपनी स्कूल टाइम में किया था। I am sure आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो मिलेगा यार। तो यार मुझे काफ़ी पसंद आई। एक हम हम हमारे उस स्कूल टाइम में चले जाते हैं तो मैं खुशगवार हूँ यार, मैंने ये देखी, मुझे बहुत अच्छा लगा। और कुछ एक ऐसी सीरीज काफ़ी अच्छी लगती है यार जिसमें कोई प्रोपेगेंडा नहीं होता, केवल केवल एंटरटेनमेंट के पर्पज से वो चीज़ें बनाई जाती है। तो जिन्होंने नहीं देखी तो मैं उसे यही विनती, यही रिक्वेस्ट करने वाला हूँ, तो प्लीज़ जाकर देखो यार, आपको आपके स्कूल टाइम की बहुत ज़्यादा याद आ जाएगी। अभी भी मुझे याद आ रही है, रोना आ रहा है, अभी वीडियो बंद करके मैं रोऊंगा थोड़ी देर। खैर thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।